आगे बढ़ेंगे से पहले एक ताजा ख़बर क्यों रुक कर लेते हैं ख़बर पालडी मीना से मिल रही है ग्रह मंत्री गुलाब चुन कटारिया के उद्यपूर दोर से ख़बर जुड़ी हुई है नगर निगम के बौट 46 के उपचुनाव में कॉंग्रेस की धमाखेदार जीत हुई है और बड़े अंतर से भाजपा के प्रत्याशी को हार का साम्रा करना पड़ा है कॉंग्रेस में जश्न का माहौल है और करारी हार हुई है ग्रह मंतरी गुलाब चंत कटारिया की ग्रह जिले में नगर निगम के उपचुनाव में कॉंग्रेस के प्रत्याशी ने भाजपा के प्रत्याशी को करारी शिकस्टी है ग्रह मंत्री काटारिया का घर ग्रेग शेत्र जहां पर नगर निकम का उच्चुनाव पुरहा था उसके नतीजे सामने आ गए है वाड 46 के नतीजे में कॉंग्रेस के प्रत्याशी ने भाजपा के प्रत्याशी को करारी शिकस दी है बड़े अंतर से ये शिकस दी गई है कॉंग्रेस के खेमे में खुशी की लहर उत्साह की लहर देखी जा रही है और एक बड़ा जटका ग्रह मंत्री गुलाब चुन्द काटारिया को लगा है साथी पूरे बीजेपी को ये जटका लगा है नगर निगम का उपचुनाव जिसका नतीजा सामने आ गया है और भाजपा के प्रत्याशी को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा है तो आपको बता दें कि लगातार बीजेपी प्रदेश आद्यक्ष के सस्पेंस को लेकर भाजपा फिलाल सुर्कियों में है लेकिन इस बीच नगर निगम वाड 46 को लेकर यह उपचुनाव के नतीजे की खबर सामने आ गई है जिसमें बीजेपी को करारी हार का सामना करना पड़ा है कई नेताओं की प्रतिश्ठा इस उपचुनाव से जुड़ी हुई थी और इसके नतीजे का इंतजार किया जा रहा था और यह नतीजा सामने आ गया है जिसमें कॉंग्रेस के प्रतियाशी ने भारी अंतर से बीजेपी के प्रतियाशी को शिकस दी है नगर निगम वाड 46 जो उदैपुर में ग्रह मंतरी गुलाबचंद कटारिया का ग्रहक छेतर है और ग्रह मंतरी गुलाबचंद कटारिया के वाड में यह उपचुनाव हो रहा था लिहाजा प्रतिश्ठा कहीं न कहीं उनसे भी जुड़ी हुई थी और अब मान सकते हैं कि अपना वाड भी गुलाबचंद कटारिया नहीं बचा पाए हैं और सामने एक बड़ा चुनाव उनके सामने है और इसी खबर पर जादर जानकारी के लिए रुख करते हैं उदैपुर से मुकेश पत्रिकाची वी समवादाता जोड़ रहा है मुकेश क्या कुछ खबर है कितने मतों से शिकस दी गई है कॉंग्रेस ने बीजेपी के प्रत्याशी को प्रत्याशी था वो चवदा सो वोटों से यहां चुनाव आ रहा है जब कि बारती जन्ता पाटी पिछले चार बिनों से दिन रात पूरी महनत कर रही थी और उनका एक ही मनिशा थी कि यह चुनाव किसी भी सूरत में नहीं हा रहे है क्योंकि इसी का परिणाम अगले विदानसभा चुनाव पर जाएगा लेकिन बाजपा चौदा सो वोटों से यह वाड हार चुकी है जबकि यह वाड पहले बाजपा के बाजपा के पास ही था लेकिन अब बाजपा के हाथ से निकल चुका है जी मुकेश अगर बात करें कुछ नेताओं की प्रतिष्ठा की तो कौन-कौन से नेता इस उप्चुनाव को लेकर सक्रिय थे जिनको कह सकते हैं कि अब उनकी प्रतिष्ठा इस पूरे उप्चुनाव को लेकर डाव पर थी कौन-कौन नेता जुड़े हुए थे इस उप्चुनाव को लेकर थीके सीधे तोर पर उद्यपूर में बारती जन्ता पार्टी का पूरा वर्चब सो गरह मंतरी गुलाप चन कटायरे के पास ही है तो सीधे तोर पर एक बार तो वही जिम्मेदार इस जीहार के लिए हैं मेदान में उत्रा लेकिन वह भी 1400 मतों के अंतराल से जीता बाजपा बढ़े चिलता हमने अभी इस समय दूड़ी हुए कि विदान सभा चुनाव छे महने बाद ही हैं कैसे क्या होगा मुकेश जादा कोई बड़ा ऐसे कह नहीं सकते वाड का चुनाव था लेकिन सभी की नजरे इस उपचुनाव को लेके जो नतीजे सामने आ रहे थे उस पे टिकी हुई थी किन मुद्दों को लेकर ये प्रतियाशी चुनाव मैदान में उतरे थे क्या स्थानिय मुद्दे हावी थे या प्रदेश के मुद्दे थे या राश्रियस्तर के मुद्दे थे किस तरह के मुद्दे प्रतियाशी लेकर चल रहे थे दीगे सही बात तो यह है कि चुनाव को विदानसभा चुनाव में नहीं मान सकते हैं लेकिन काटारिया विदानसभा चुनाव को देखते हुई इस वाड में चुनाव लड़ते हैं वो उसी के हिसाब से उन्होंने गण निती बनाई थी बारती जनता पारिटी अपने विकात और नरेंदर मोदी और राजस्तान की सरकार को लेकर जनता के दूप गई थी लेकिन कॉंग्रेस में तीनों ही इस तरपर बाजपा को गेरा था कि उदापूर शेहर सीवरेज से खुदा हुआ है उदापूर शेहर में कही समझा है लेकिन के दूप गई शुक्रिया मुकेश इस पूरे खबर